सो, यहाँ पे हम tata elxsi के बारे में बात करेंगे। tata elxsi का जो है technical analysis long term short term हम चेक करेंगे यहाँ पे। सो लॉन्ग टर्म में अगर हम देखते हैं यहाँ पे कैसा मूवमेंट चल रहा है, तीस मिनट का या एक घंटे का चार्ट लेके भी आप देख सकते हैं। और अगर हम एक साल का लास्ट एक साल का अगर हम मूवमेंट देखें so near about forty five degree का यहाँ पे आपको ग्रोथ देखने को मिलता है। ऑल्दो यहाँ पे ये जो लाइन मैंने खींचा हुआ है यहाँ से आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। So this is actually a very you know आपको देख के पता चल गया होगा कि this is a trending stock और हम यहाँ पे फिगर आउट करेंगे कि कितना परसेंट इसने ग्रोथ दिया है। सो नियर अबाउट इसने कितना ग्रोथ दिया, टू नाइन्टी थ्री परसेंट इसने ग्रोथ दिया हुआ है। नियर अबाउट थ्री टाइम्स इसने ग्रोथ किया हुआ है ओवर the you know एक डेढ़ साल के अंदर। That means it's a multi bagger. So very very interesting stock. और यहाँ पे एक साइकिल आपको अपवर्ड डाउनवर्ड साइकिल, ये तो आपका स्टॉक मार्केट का रहता है तो उसमें कोई इशू नहीं है। सो लॉन्ग टर्म में अगर हम देखते हैं तो this is a you know up trend, इसका अप ट्रेंड ऑलरेडी चल रहा है। ऑल्दो इसका जहाँ पे अर्निंग डाउन हो, थोड़ा सा अर्निंग अच्छा हो कम हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। This is going to मतलब following a trend, up trend ये फॉलो कर रहा है। सो लॉन्ग टर्म में this is looking actually very positive. और uh, जैसे मैंने बताया कि बहुत अच्छा इसने ग्रोथ दिया है। तो अभी हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे जो अप अप एंड डाउन जो साइकिल चल रहा है उसमें कितना इसका पंप एंड डंप होता है। So we'll try to understand what is the pump and dump cycle and uh, what is the average rate at which the stock is being pumped and dumped. So हमें एक पता चल जाएगा, एक एवरेज एवरेज आउट हम कर पाएंगे, हम फिगर आउट कर पाएंगे कितना यहाँ पे पंप एंड डंप हुआ है और जब वो रिकवर करता है तो स्टॉक कितना रिकवर करता है और जब गिरता है तो स्टॉक कितना परसेंट जो है वो गिरता है। तो यहाँ पे एवरेज साइकिल आप देख सकते हो। एवरेज साइकिल जो है it is around thirteen percent, ten percent, ten percent, thirteen percent, twenty two percent. बहुत अच्छा यहाँ पे गैप अप प्रेशर सेलिंग मैंने बाइंग प्रेशर था, फिर सेलिंग प्रेशर आया था फिफ्टीन परसेंट, सो इलेवन परसेंट। सो मोटा मोटी आपको देखने को मिलता है। So around ten percent to fifteen percent या एट नाइन परसेंट टू फिफ्टीन परसेंट के बीच में जो है फ्लक्चुएट होता रहता है। जब भी बाइंग प्रेशर हो सेलिंग प्रेशर हो, this is the average you know movement of the stock which is very very good. Although बीच में बहुत ज़्यादा हैवी मूवमेंट आपको इस पॉइंट में देखने को मिला था जहाँ पे around twenty percent twenty five percent movement हुआ है। So we'll be considering this from from a long term point of view and इसको पास डेटा को लेके हम समझने की कोशिश करेंगे जो फ्यूचर है उसमें मूवमेंट क्या हो रहा है। सो, यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि आपका टू हंड्रेड डी एम ए के वहाँ पे मूव कर रहा है बट फिफ्टी डी एम ए के नीचे है। And we'll try to understand, यहाँ पे आप एक पैटर्न देख पाओगे कि फिफ्टी डी एम ए जो है वहाँ पे आपका जो आपको सपोर्ट मिलता है, यहाँ पे फिफ्टी डी एम ए में सपोर्ट मिल रहा है, यहाँ पे फिफ्टी डी एम ए में सपोर्ट मिल रहा है। Fifty D M A became kind of a resistance zone है। अगेन यहाँ पे फिफ्टी डी एम ए में ये राइट कर रहा है, फिफ्टी डी एम ए में राइट कर रहा है, फिफ्टी डी एम ए को ही ये टिपिकली राइट कर रहा है। And there are certain phases, there are certain phases where it was जो फिफ्टी डी एम ए है that was acting as a resistance है। ओके ठीक है, तो एक आइडिया आपको हो गया कि कैसे ये फ्लक्चुएशन कर रहा है। एंड uh, यहाँ पे अभी जो है हम शॉर्ट टर्म देखेंगे, शॉर्ट टर्म कैसा मूवमेंट कर रहा है। So I take one hour one hour लेके एक महीने का चार्ट लेके हम थोड़ा सा देखेंगे।
So what do you see from the stock here? This was acting as a resistance, again it was acting as a support. When 50 DMA and 200 DMA are together, तो वहाँ पे क्या होता है कि वो साइडवेज मूवमेंट करता है, वहाँ पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं होता स्टॉक का। अगेन यहाँ पे 50 DMA 200 DMA एक साथ मतलब मर्ज कर रहा है, सो हम देख सकेंगे यहाँ पे साइडवेज मूवमेंट करेगा for the next couple of weeks. कितना ड्यूरेशन था, कितने दिन मूव किया था, 29 जून 14 जुलाई, मतलब नियर अबाउट 15 टू 20 डेज जो है वो साइडवेज मूवमेंट कर रहा था। अभी वो मर्ज हो रहा है तो नेक्स्ट 15 डेज हम देख सकते हैं कि साइडवेज ये मूवमेंट करेगा। एंड उसके बाद जब 50 DMA when it acts as a resistance, उसको जब ब्रेकआउट करता है, ब्रेकआउट करने के बाद जो 50 DMA becomes the support and उसी को राइट करके ग्रो करता है, फिर से जब वो ब्रीच करता है देन आपको पता चल जाएगा कि ये स्टॉक गिरने वाला है। But overall this is a very positive indication, आपको ये पैटर्न देखने को मिल रहा है। सो इन दिस सिचुएशन मैं क्या करूँगा, मैं इसको देखूंगा कि अभी ये फॉल्स ब्रेकडाउन कर रहा है, सो ये स्टॉक जो है अभी थोड़ा सा ओवरबॉट जोन में है तो ये नीचे गिरेगा। नीचे गिरने के बाद अभी ये कुछ दिन बाद आप देख पाएंगे कि थोड़ा सा ऊपर उठने वाला है। And once it goes above देखने को मिला है next fourteen days twenty days sideways movement करेगा। साइडवेज मूवमेंट में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो नियर अबाउट वहाँ पे दो, दो से तीन परसेंट आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। और वंस फिफ्टी डी एम ए को ब्रीच करके वो उसको सपोर्ट लेके चलता है तब आपको एंट्री लेना चाहिए। एंट्री लेके फिर आपको वहाँ पे अराउंड, uh, क्योंकि ten percent, eight to fifteen percent उसका जो ग्रोथ होता है, मतलब पंप अगर ग्रोथ भी हम देखें फिफ्टीन परसेंट है एंड डंप भी अगर देखेंगे फिफ्टीन परसेंट का अप्रॉक्सीमेटली है, अप्रॉक्सीमेटली है आप।